हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग। Welcome to english point. और चलिए आज हम अपनी करते हैं प्रैक्टिस को स्टार्ट। और इसके पहले यहाँ पर वन से लेकर के फिफ्टीन सेंटेंसेस तक मैं करा चुका हूँ और अब हम यहाँ पर सेंटेंस नंबर सिक्सटीन से स्टार्ट करेंगे और मिक्स्ड सेंटेंस होंगे, तो लास्ट में आप अपना स्कोर जरूर बता सकते हो जितने भी सेंटेंस आज की क्लास में होंगे वो। तो सबसे पहले आपका सेंटेंस नंबर सिक्सटीन, यहाँ पर दो पर्सन है बात कर रहे हैं। वो कहता है I am sorry I am late, यानी मुझे खेद है कि मैं, अ, लेट हूँ। तो वो कहता है कम एंड सिट डाउन। तो इस सिचुएशन में आप यहाँ पर कौन सा, अ, ऑप्शन यूज करोगे? Excuse me, don't worry, what is the matter या वाई आर यू लेट। तो आप उससे क्या पूछोगे? देखो उसने स्टार्टिंग में बोला I am sorry, यानी कि वो यहाँ पर रिग्रेट फील कर रहा है, तो हम उससे बोलेंगे don't worry come and sit down. तो ऑप्शन क्या यूज होगा यहाँ पर? राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर आपका बी, सेंटेंस नंबर सिक्सटीन में। नेक्स्ट है सेंटेंस नंबर है सेवनटीन, यहाँ भी दो पर्सन है बात कर रहे हैं, डैश योर वाइफ english, तो वो कहता है यस सी डज। ये हो गया आपका शॉर्ट आंसर, ठीक है। अब आपको क्वेश्चन कंप्लीट करना है, जहां पर फिल करना है आपको वर्ब, एक है आपकी हेल्पिंग वर्ब और एक है आपकी मेन वर्ब। तो कौन सा करेक्ट आंसर होगा? तो ऑप्शन बी को आप देखो, सी डज लिखा हुआ है, यानी कि ये प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में शॉर्ट आंसर है। तो क्वेश्चन भी हम प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में ही बनाएंगे। योर वाइफ के अकॉर्डिंग यहाँ पर जो हेल्पिंग वर्ब यूज होगी ये यूज होगी डज, और प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में हम प्रयोग करते हैं वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। तो राइट आंसर होगा आपका option number C, does your wife speak English correct होगा। नेक्स्ट है सेंटेंस नंबर है आपका एटीन, और सेंटेंस एटीन में है how many languages you dash question mark. तो रहता है three, English, German and Spanish, यानी कि आप कितनी भाषाएं बोलते हो। यही है, भाषा बोलने वाली बात हो रही है, तो ये क्या है, इसको हम बनाएंगे प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में। यू के अकॉर्डिंग आपकी हेल्पिंग वर्ब यूज होगी डू और मेन वर्ब की आएगी यहाँ पर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। तो राइट आंसर होगा option number B, how many languages do you speak, three, English, German and Spanish. Next है सेंटेंस नाइनटीन, और नाइनटीन में है why dash you like in the hotel, do working, do work, does working या डज वर्क। अब यहाँ पर देखो, यहाँ पर डब्ल्यू एच वर्ड है वाई आपका, लाइक आपकी यहाँ पर हो गई मेन वर्ब, तो यू के अकॉर्डिंग क्या आएगा, प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस के अकॉर्डिंग यहाँ पर do, why do you like. अब लाइक के बाद क्या यूज होना है, लाइक के बाद यूज होगा आपका यहाँ पर जीरंड, तो ये क्या हो जाएगा वर्किंग।
तो राइट आंसर हो जाएगा आपका option number A, why do you like working in the hotel, यानी आपको होटल में काम करना पसंद क्यों है। तो ये करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट है sentence 20, they never never go out Friday evening, यानी वो कभी भी शुक्रवार की शाम को बाहर नहीं जाते हैं। प्रपोजिशन प्रयोग करना है ऑन, इन, एट या फिर बाय। तो जो हमने पहले क्लास की थी सेंटेंस 1 टू 15 तक, उसमें दो सेंटेंस आए थे इस तरह के प्रपोजिशन के। इवनिंग से पहले सामान्यतः आप यूज करते हो इन द इवनिंग, तो कौन सा प्रपोजिशन यूज होता है? इन। लेकिन यदि इवनिंग, मॉर्निंग, आफ्टरनून से पहले डे लगा हो तो प्रपोजिशन पर प्रयोग करते हैं हम ऑन। तो ऑप्शन ए सेंटेंस 20 में होगा करेक्ट। नेक्स्ट है सेंटेंस नंबर है 21, she loves dash to music, यानी उसको म्यूजिक सुनना पसंद है। अब लव के बाद आपको यूज करना है क्या? लिसनिंग, टू लिसन, लिसन्स या फिर लिसन। तो बेयर इन्फिनेटिव आएगी नहीं और एस या एस का यूज होगा नहीं, और लव के बाद आता है आपका जीरेंट, तो करेक्ट आंसर होगा listening. She loves listening to music, correct answer होगा सेंटेंस 21 में। नेक्स्ट है सेंटेंस नंबर है 22, they often eat in a restaurant, यानी वो अक्सर रेस्टोरेंट में खाना खाते हैं। कब खाते हैं? ट्यूसडेज को। अब देखो जब भी डे आपका प्लूरल लिखा हुआ हो तो इसका मतलब होता है एवरी ट्यूसडे। क्या हो जाएगा ये? एवरी ट्यूसडे, ठीक है। तो प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस आएगा ही, ऑफन आपका एडवर्ब लगा हुआ है, और डे से पहले प्रपोजिशन क्या आता है? तो डे से पहले प्रपोजिशन प्रयोग किया जाता है ऑप्शन आपका ऑन, ये होगा करेक्ट। और हाँ, अभी तक आप लोगों ने english point का ऐप डाउनलोड नहीं किया हुआ हो तो प्ले स्टोर से english point का ऐप भी डाउनलोड कर सकते हो। वहां पर आप हमारे कोर्स english grammar का जो कोर्स है ओनली 249 में 12 मंथ्स तक के लिए, इसको आप ज्वाइन कर सकते हो। इसमें आपको वीडियो लेक्चर, पीडीएफ, नोट्स, कई सारी चीजें मिल जाएंगी सिस्टमेटिकली। ओके, अब आगे बढ़ते हैं और सेंटेंस नेक्स्ट है 23। सेंटेंस नंबर 23 में है dash summer I play tennis dash Sundays. अब समर क्या है? सीजन है, और मैंने पिछली क्लास में भी बताया था सीजन से पहले प्रपोजिशन प्रयोग होता है in. In summer I play tennis dash Sundays. Sundays मतलब एवरी संडेज, और प्रपोजिशन यहाँ क्या आएगा? ऑन। तो राइट आंसर क्या हो गया? राइट आंसर हो गया ऑप्शन नंबर सी।
नेक्स्ट सेंटेंस 24, 24 में आपको वर्ब फिल करना है कि do Mister Raman and his daughter, क्या मिस्टर रमन और उसकी लड़की लाइक गोइंग यानी पसंद करते हैं, क्या करना, करने जाना, स्कीइंग। नो दे, अब नो लगा हुआ है तो शॉर्ट आंसर नेगेटिव बनेगा, सिंपल है। तो यहाँ से हम सीधे सीधे दो ऑप्शन हटा देते हैं, नो के बाद फिर ये पॉजिटिव नहीं बनेगा, तो आप दो ऑप्शन हटा दो। अब यहाँ पर लगा हुआ है गोइंग, तो देखो गो के बाद आपका क्या आता है, गो के बाद आपका जो फ्रेज है, तो यहाँ पर जैसे go shopping, go dancing, go running, go walking etcetera, तो ठीक इसी तरह गो स्कीइंग होगा। गो के बाद क्या यूज होता है, स्कीइंग। तो यहाँ पर हम यूज करेंगे option number B, go skiing. और नो लगा हुआ है तो इसके अनुसार यहाँ पर निगेटिव बनाएंगे हम, इसको लिखेंगे डोंट। अब ये डोंट ही क्यों लिखा, क्योंकि हमारा ये जो टेंस है ये प्रेजेंट इंडेफिनिट में लिखा हुआ है, जिसकी हेल्पिंग वर्ब होती है डू डज, तो यहाँ पर हम नॉट लगा देंगे। नेक्स्ट है सेंटेंस 25। सेंटेंस नंबर 25 में है dash they a winter holiday, तो आंसर है यस they do. तो यहाँ भी आपका ये शॉर्ट आंसर लिखा हुआ है। शॉर्ट आंसर ही आप देख करके आसानी से पहचान सकते हो कि जो क्वेश्चन है वो किस में होगा। They do लिखा हुआ है तो ये शॉर्ट आंसर किस में लिखा हुआ है आपका, प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में। प्रेजेंट इंडेफिनिट में तो क्वेश्चन भी प्रेजेंट इंडेफिनिट में ही बनेगा। दे आपका प्लूरल है, थर्ड पर्सन प्लूरल प्रोनाउन लिखा हुआ है, पर्सनल प्रोनाउन, तो दे में हम हेल्पिंग वर्ब लगाते हैं डू, और प्रेजेंट इंडेफिनिट है तो do does के बाद आता है आपका वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, तो यहाँ पर आपका पहले डू लगाया फिर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगाई, तो ऑप्शन करेक्ट होगा ऑप्शन नंबर सी कि do they want a winter holiday, क्या वो एक विंटर हॉलीडे चाहते हैं, तो आंसर है yes they do. Yes they do means yes they want a winter holiday. Next है 26, सेंटेंस 26 में है what time dash you go to bed, यानी किस समय आप सोने जाते हो। गो टू बेड मतलब प्रिपेयर टू स्लीप, सोने की तैयारी करना, ये पूरा कंप्लीट फ्रेज है। अब हेल्पिंग वर्ब यूज करना है आपको। अब गो आपकी क्या है, मेन वर्ब है। अब यहाँ पर हम यूज करेंगे हेल्पिंग वर्ब। हेल्पिंग वर्ब देखो इज एम आर हो रहा तो वर्ब में I N G आएगी, हैज have हो रहा तो वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है, लेकिन गो कैसी है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। यू आपका सेकेंड पर्सन प्लूरल लिखा हुआ है तो सेकेंड पर्सन प्लूरल में हम प्रेजेंट इंडेफिनिट में डू का प्रयोग करते हैं, तो यहाँ हो जाएगा what time do you go to bed, ये होगा करेक्ट आंसर और राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए सेंटेंस 26 में।
Next sentence 27 dash do you do your homework, तो कह रहा है आफ्टर डिनर, यानी डिनर के बाद। अब ये क्या हो गया, ये हो गया टाइम। अब वो बता रहा है कि डिनर के बाद करते, यानी कि अब आपको क्वेश्चन किससे बनाना पड़ेगा, क्वेश्चन बनाना पड़ेगा व्हेन से, क्योंकि जब क्वेश्चन व्हेन से होगा तो आंसर में टाइम दिया जाता है। जब क्वेश्चन हाउ से होता है तो फिर मैनर बताया जाता है किसी काम के करने का तरीका। यदि क्वेश्चन व्हाट से होगा तो आंसर में हम एक ऑब्जेक्ट बताते हैं, और क्वेश्चन वेयर से होता है तो आंसर में हम स्थान बताते हैं, प्लेस बताते हैं। तो आफ्टर डिनर क्या है, टाइम है आपका, समय है, तो फिर क्वेश्चन किससे बनेगा समय के लिए, व्हेन से। तो यहाँ लिखेंगे when do you do your homework, तुम अपना होमवर्क कब करते हो। Next sentence 28, dash you go out on Friday evenings, तो कह रहा है यस आई डू समटाइम्स। ठीक है, अब यहाँ पर बताइए आप कि राइट आंसर क्या होगा। अब यदि क्वेश्चन आंसर देखो, यदि आंसर यस नो में है तो ये शॉर्ट आंसर है, तो फिर ऐसा क्वेश्चन आपका डब्ल्यू एच वर्ड से स्टार्ट नहीं होता, इसको हटा देते हैं। अब यहाँ पर लिखा हुआ है गो, यानी ये मेन वर्ब है गो, यू आपका सब्जेक्ट है। इज एम आर के बाद क्या होगा, वर्ब में आई एन जी फॉर्म आएगा, यानी कंटिन्यूअस टेंस बनता है, तो इसको हटा देते हैं क्योंकि यहाँ पर आई एन जी नहीं लगा। अब यू आपका सेकंड पर्सन प्लूरल, अ, प्रोनाउन लिखा हुआ है, तो इसके साथ यू के साथ जो हेल्पिंग वर्ब यूज होती है ये होती है डू। तो ये हो जाएगा do you go out on Friday evenings, क्या आप शुक्रवार की शाम को बाहर जाते हो। तो कह रहा है यस आई डू समटाइम्स, मैं कभी-कभी जाता हूँ। नेक्स्ट है sentence 29, do you like your job, तो कह रहा है बिकॉज इट इज इंटरेस्टिंग, क्योंकि ये इंटरेस्टिंग है। अब यहाँ पर देखो आंसर में लगा हुआ है बिकॉज, बिकॉज क्या बताता है, कारण बताता है, रीजन बताता है। यदि आंसर बिकॉज से हो तो क्वेश्चन किससे होता है, तो क्वेश्चन याद कर लो, तो क्वेश्चन आपका वाई से होगा। यदि क्वेश्चन वाई से है तो आंसर में बिकॉज का सेंस या बिकॉज जरूर लगा होता है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। अब फिर से बता देते हैं, यदि क्वेश्चन व्हाट से हो तो आंसर में हमें केवल एक ऑब्जेक्ट बताना पड़ता है। यदि क्वेश्चन हाउ से हो तो आंसर में हमको मैनर बताना पड़ेगा किसी कार्य के करने का। यदि क्वेश्चन आपका वेयर से हो तो आंसर में हमको प्लेस बताना होता है।
नेक्स्ट और लास्ट सेंटेंस है sentence number thirty, do you travel to school, तो कह रहा है बाई बस, यानी बस से जाते हैं। अब यहाँ पर बताया जा रहा है कि स्कूल जाने का तरीका, तरीका क्या है स्कूल जाने का, तो हाउ, व्हाट, वाई या फिर वेयर। तो वो कह रहा है बस से जाते हैं, तो आंसर क्वेश्चन किससे होगा, हाउ से। How do you travel to school, आप स्कूल के लिए ट्रेवल कैसे करते हैं, तो बाई बस करते हैं। ये हो गया राइट आंसर। तो आज की क्लास में ये हो गए टोटल 15 सेंटेंस। आप लोग कमेंट के माध्यम से अपना स्कोर बता सकते हो कि टोटल स्कोर आज की क्लास में कितना हुआ है। english point के यूट्यूब चैनल को सपोर्ट करने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो और आप english point का ऐप डाउनलोड कर सकते हैं प्ले स्टोर से। वहां पर आप हमारे कोर्स english grammar को ज्वाइन कर सकते हो जो बहुत ही कम फीस में है, ओनली टू फोर्टी नाइन रुपीज़ में ट्वेल्व मंथ्स तक के लिए। और ज़्यादा जानकारी के लिए आप लोग WhatsApp कर सकते हो जो नीचे नंबर चल रहा है उस पर। मिलेंगे आपसे अगली क्लास में। Thank you, thank you for watching.